प्रिय छात्रों नमस्कार, आप सभी को एक नया वीडियो में स्वागत है। अगर आप बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप ग्राफीय विधि से समीकरण एवं का हल कैसे ज्ञात करिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पाँच नंबर में हमेशा पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में, तो प्लीज़ अंत तक देखिए, बिल्कुल आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि ग्राफीय विधि से हम हल कैसे करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको पता है कि इसमें दो समीकरण है, एक एक्स प्लस वाई बराबर तीन और एक two x plus five y बराबर बारह। इसमें से क्या करते हैं, प्रत्येक समीकरण में एक्स और वाई को मान निकाल लेते हैं अपना मन से। अगर एक्स के मान कोई रखते हैं तो वाई के मान आता है, वाई के मान कोई रखते हैं तो एक्स के मान रहता है। इस तरह से आप कम से कम दो और अधिक से अधिक जितना मन करे उतना निकाल सकते हैं, लेकिन दो ही निकालिएगा काफ़ी है, इससे ज़्यादा नहीं निकालिएगा। क्यों? क्योंकि मान लीजिए दो निकाल रहे हैं, दो सही निकाले हैं और तीसरा गलत है, तो अगर आप बनाइएगा तो तीस graph आपको गलत हो जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए इसको हल करते हैं। सबसे पहले हम लिख लेते हैं, ये सब आपको graph पेपर में बनाना है। graph पेपर रहता है उस तरह से एक पेज ऐसा रहेगा और एक graph खींचने वाला रहेगा, ठीक है ना। तो आपको ऐसा रहेगा, उसमें आपको हल करना है। तो x plus Y बराबर कितना है, तीन। इसको मान लेते हैं समीकरण एक। एक है two x plus five y बराबर बारह, इसको मान लेते हैं समीकरण दो। अब देखिए, अपने मन से हम कहें ना कि समीकरण एक या दो में अपने मन से आप मान रखिए और अगला समीकरण का मान आएगा। अगर मान लीजिए पहला समीकरण है, इस तरह से पहले आपको एक बॉक्स बना लेना है और दो ही मान निकाल रहे हैं। आप चाहे तो तीन भी निकाल सकते हैं, चार भी निकाल सकते हैं, लेकिन दो कम से कम दो चाहिए। तो देखिए एक्स प्लस वाई बराबर तीन है, तो लिखेंगे समीकरण, समीकरण एक में, यहाँ आप समीकरण ये लिख लीजिएगा, फिर से इस बॉक्स में आप x plus Y बराबर तीन लिख लीजिएगा। समीकरण एक में y बराबर जीरो रखने पर, y बराबर जीरो रखने पर, तो समीकरण एक कितना है, x plus Y बराबर तीन है, तो x के मान जीरो रखेंगे तो जीरो इधर आने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी y x के मान कितना आ जाएगा, तीन। Y के मान जीरो रखे हैं, यह x है और ये y है, y के मान जीरो रखे हैं तो x के मान कितना आया है, एक आया है, तीन आया है, तो यहाँ तीन देंगे। इसी तरह से आपको लिखना है। अब चलिए किसका मान रखते हैं, अब मान लेते हैं x के मान रखते हैं, x बराबर एक रखते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है ना, बस आसान रखिएगा ताकि आपको graph खींचने में कोई समस्या न हो। तो चलिए समीकरण, समीकरण एक में x बराबर एक रखने पर, एक रखने पर अब देखिए समीकरण एक में x बराबर एक रखने पर तो x plus Y बराबर तीन, तो x के मान एक रखना है, y बराबर तीन, तो y के मान आपको कितना हो जाएगा, y बराबर तीन, इधर प्लस है तो घट जाएगा एक, तो y बराबर कितना हो गया, दो हो गया। यानी x के मान एक रखे है, x के मान एक रखे है तो y के मान कितना आया है, y के मान, y के मान आपको दो आया है। चलिए एक बॉक्स हमें अधिक बन गया है, यानी हम दो ही चाहे लेकिन तीन बन गया तो तीसरा भी रख लेते हैं। चलिए अब एक और मान रख देते हैं। अब एक मान रखते हैं, मान लीजिए x के मान दो रखते हैं, x बराबर समीकरण, समीकरण एक में x बराबर दो रखने पर, समीकरण एक में रखना है तो x plus Y बराबर तीन, x के मान दो रखना है तो y बराबर तीन, तो y तीन में से माइनस इधर प्लस है तो दो हो जाएगा, यानी y के मान आपको एक हो जाएगा। ठीक है, कितना हो गया, एक, समझ गए। यानी y के x के मान दो रखे तो y के मान एक आया है, समझ गए ना। ये समीकरण कितना है, यह समीकरण एक का हल है। ठीक है ना, हम निकाल लिए समीकरण एक का हल। अब इसी तरह से समीकरण दो का हल निकालिए। तो समीकरण दो का हल निकालने के लिए इस तरह से इसका एक बॉक्स बना लीजिए, इस तरह से आप इसका एक बॉक्स बना लीजिए। इसमें भी तीन निकाल लेते हैं, जब उसमें निकाले हैं इसमें लिख लीजिए two x plus five y बराबर बारह, और इसमें भी अपने मन से आपको जो मन करे वो रख सकते हैं। अगर मान लीजिए इसमें क्या करते हैं, समीकरण दो में y बराबर जीरो रखने पर कोई भी अब मान रखिएगा, बस देखिएगा कि ऐसे मान दिमाग लगाइएगा कि रखने से कट जाए, या बट्टे में भी आए तो आप आसानी से बना लीजिएगा, बस आपको समझ में आना चाहिए। बट्टे में आएगा तो पहले उसको दशमलव में लिख लीजिएगा, और अगर मान लीजिए दशमलव में तीन पॉइंट तीन तीन आया तो तीन पॉइंट तीनों के मानेंगे और उसके बाद बना लेंगे। फिर दो, दो एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह, तो दो एक्स प्लस पाँच वाई के मान जीरो है तो जीरो देंगे बराबर बारह, दो एक्स पाँच में जीरो से गुना करेंगे जीरो बराबर बारह, तो दो एक्स बारह इधर जीरो है तो कोई फर्क ना पड़ेगा, तो एक्स बराबर बारह बट्टे दो, यानी एक्स के मान कितना हो गया, छः हो गया। यानी हम जीरो रखे हैं तो एक्स के मान कितना आ गया, छः आ गया, समझ गए ना। वाई के मान जीरो रखे तो एक्स के मान छः रखा है, आया है। और अब रख लीजिए, अगर मान लीजिए हम एक्स के मान एक रखते हैं, किसका मान, एक्स के मान, समीकरण दो में x बराबर एक रखने पर तो two x plus five y बराबर बारह, तो दो गुने एक हो जाएगा पाँच वाई बराबर बारह, तो पाँच वाई दो में एक से करेंगे तो दो प्लस पाँच वाई बराबर बारह, तो पाँच वाई बराबर बारह इधर दो आएगा तो घट जाएगा, तो पाँच वाई बराबर आपको हुआ दस, तो वाई के मान कितना हुआ दस बटे पाँच, यानी वाई बराबर पाँच दूना दस। कितना आया आपको, आपको आया कितना, दो आया। कितना रखे हैं तो एक रखे हैं तो, तो वहाँ लिख दीजिए x के मान कितना रखे हैं, एक रखे हैं, तो y के मान आपको दो आया है। ठीक है, अब देखिए तीसरा मान निकालेंगे तो ये दो हो गया। अब तीन तीसरा मान निकालेंगे तो तीसरा मान लीजिए x के मान तीन रखते हैं तो तीन दूना छः, बारह में से छः गया तो छः, यानी पाँच से छः में भाग देंगे तो दशमलव में आ जाएगा। मन है तो रखिए, नहीं मन है तो छोड़ दीजिए। अगर मान लीजिए दो रखेंगे दो दूना चार, बारह में से चार गया आठ, यानी पाँच, आठ में पाँच से भाग देंगे ये भी दशमलव में आ जाएगा। अगर इसका मान अगर मान लीजिए हम रखते हैं पाँच चौ बीस, यानी चार रखते हैं, हाँ चार रखते हैं तो हो जाएगा। तो चलिए हम समीकरण ऐसे कोई भी रख सकते हैं, ठीक है ना, हम आसान इसलिए रख रहे हैं ताकि आपको समझने में कोई समस्या ना हो, ठीक है ना। तो लिख देते हैं समीकरण, समीकरण दो में आप पहले एक साथ पहला वाला को बनाइएगा, फिर इधर दूसरा वाला को बनाइएगा, नहीं स्पेस था हम इसलिए इधर बना रहे हैं। समीकरण दो में y बराबर चार रखने पर, ठीक है, तो समीकरण दो कितना है, समीकरण दो है two x plus five y बराबर बारह और टू एक्स फाइव वाई यानी y के मान चार बराबर बारह, तो दो एक्स पाँच चौ बीस बराबर बारह, तो बारह है तो टू एक्स इधर बारह में से बीस घट जाएगा तो टू एक्स बराबर बारह माइनस बीस या तो माइनस आठ, एक्स बराबर आपको होगा माइनस आठ बटे दो, यानी एक्स के मान हुआ, एक्स के मान हुआ माइनस चार। ठीक है, आपको पता चल गया कि y के मान चार रखे हैं तो x के मान माइनस चार आया है। तो इस तरह से तीन निकाल लिए। अब यह निकाल लिए ना, और ये एक बार चेक कर लीजिएगा, क्योंकि यही सब खेल यही है ग्राफीय विधि से हल करना। अगर यही आप मिस्टेक कर दिए तो आपको graph कितना भी अच्छा बना लीजिए वो गलत हो जाएगी, ठीक है ना। तो आपको सभी खेल यही है, यही आपको समझना है, यही एक दो बार इसको देखना है कि जो मान रखे वो सही है नहीं, या माइनस प्लस सब देख लीजिएगा। उसके बाद फिर आगे graph खींचिएगा, वो आसानी से खिंचा जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ आप इतना अगर बना लेते हैं तब। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप ग्राफीय विधि से हल कैसे करना है। इतना तो आप समझ गए कि यही graph का पेज है, इसी पर आपको graph खींचना है और उसके बाद हल ज्ञात कर लेना है। तो सबसे पहले आपको कार्तीय तल बनाना है। कार्तीय तल आपको पता होगा कि कैसे बनाया जाता है। आप सबसे पहले एक वाई अक्ष खींचिएगा, बिल्कुल सीधा खींचिएगा, ठीक है ना, आपको खींचने आता होगा। इस तरह से खींच लेना है। और अब देखिए आपको पेंसिल का यूज करना है, पेन का यूज नहीं करना है। हम पेन के यूज इसलिए कर रहे हैं कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे, नहीं तो अगर पेंसिल के यूज करेंगे तो आपको नहीं दिखाई देगा। फिर इस आपको इस तरह से कर लेना है, इसी तरह से कार्तीय तल बना लेना है, एक वाई अक्ष और एक एक्स अक्ष। यहाँ एक दो तीन चार पाँच छः, जितना आता है उतना आप बना दी, दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इधर माइनस होता है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः। इधर एक दो तीन चार पाँच, जितना आता है उतना दीजिए। इधर माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच। अब एक चीज़ ध्यान रखिए, अगर मान लीजिए आप मान निकाले हैं, अगर मान निकाले हैं और किसी के मान एक्स के मान दस आया है तो देखिए इधर दस कर लीजिएगा, क्योंकि यह एक्स अक्ष है, प्लस है तो प्लस इधर दस कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए वाई के मान सबसे अधिक आया है तो गिन के देख लीजिएगा इधर उतना पुर जाएगा कि नहीं पुर जाएगा। अगर मान लीजिए वाई के मान आठ आया है तो देख लीजिएगा प्लस आठ इधर पूरेगा या नहीं, नहीं पूरेगा तो उधर आप ये नहीं कि ये दोनों सबतर बराबर होना चाहिए, नहीं, आप यहाँ से भी खींच सकते हैं, यहाँ भी से खींच सकते हैं, जिधर अधिक चाहिए उतना उधर अधिक करके खींच सकते हैं, ठीक है ना। और ये कहीं अंत नहीं है, जितना मन करे उतना लिख सकते हैं, ठीक है। तो यह एक्स डॉट होता है, इसको मानते हैं, और इसको एक्स मानते हैं, और इसको वाई मानते हैं, और इसको एरो दे देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। यहाँ तो होते हैं, यहाँ दे देते हैं, ठीक है। ये छः है और यहाँ एरो है, ये वाई दे देते हैं, ठीक है। आपको दिखाई देता होगा इसीलिए दे दिए है मैं ऊपर, ठीक है। हम सोचे नहीं दिखाई देता होगा इसीलिए यहाँ बना दिए, लेकिन दिखाई देता है तो यहाँ एरो है। अब देखिए नीचे, नीचे बना देते हैं एक, यहाँ ये है y डॉट, समझ गए ना, ये क्या है y डॉट, इधर y, y dot, x dot, x, ठीक है। उसके बाद खींच लीजिए आसानी से, कोई समस्या नहीं है। आपको जो मान निकाले है वो मान पता होना चाहिए। तो चलिए मैं आपको मान बताता हूँ। देखिए मैं एक अलग पेज पर इसको लिख लिया हूँ क्योंकि दोनों पेज का एक साथ करना मुश्किल था, नहीं दिखाई देता आपको दोनों पेज, तो मैं अलग इसको लिख लिया हूँ। अब क्या करना है इसको, देखिए x के मान तीन है, प्लस तीन है x के मान, तो x के मान तीन यहाँ है तो यहाँ देखेंगे x के मान तीन, अब y के मान जीरो है, x के मान तीन और y के मान जीरो, यानी देखिए ये दोनों यहीं मिलेगा, यहीं, ठीक है ना, तीन यहाँ है और y के मान जीरो है, यही ना मिलेगा, तो ये हो गया तीन और जीरो। पहले लिखेंगे भुज और उसके बाद लिखते हैं कोटि, x अक्ष को भुज कहते हैं, y अक्ष को कोटि कहते हैं। अब देखिए x के मान एक है और y के मान दो है, x के मान एक, तो x देखिए एक यहाँ है और y के मान दो, प्लस दो है तो प्लस इधर है तो यहाँ देंगे, इसका देखिए इधर यहाँ से यहाँ मिल जाएगी, तो यहाँ देंगे एक और दो, x के मान एक तो एक खोजे है प्लस एक, y के मान दो तो प्लस दो, नीचे तो माइनस इधर भी माइनस है तो प्लस दो यहाँ है, तो इसके सामने सामने यही ना होगा, यही दोनों ना मिल जाएगी, तो इसको लिख लेंगे एक और दो। अब देखिए x के मान दो और y के मान एक, x के मान दो तो x के मान दो यहाँ है, ठीक है, और y के मान यहाँ है एक, यहाँ देंगे क्योंकि यहाँ मिलेगी ये दोनों, समझ गए, तो यहाँ हो गया दो और एक, समझ गए ना। अब क्या करना है, ये जो बिंदु दिखाई देता है तीनों को आप इसको मिला दीजिए, मिला दीजिएगा तो पहला समीकरण का graph हो गया, ठीक है ना। अब दूसरा के खींचना है तो चलिए इसको हम मिला देते हैं। ये इसके बाद बिल्कुल सीधे मिलाइएगा, अगर थोड़ा भी टेढ़ टार मिलाइएगा तो आपको graph गलत हो जाएगी, ठीक है ना, तो इसीलिए आप बिल्कुल सीधा मिलाइएगा। तो देखिए हम मिला दिए बिंदुओं को, समझ गए ना। तो ये कितना समीकरण के था, x प्लस वाई बराबर तीन, बिल्कुल सीधे सीधे मिलाइएगा। चलिए अब दूसरा समीकरण देखते हैं, दूसरा क्या था। तो देखिए दूसरा का मान था x के मान छः और y के मान जीरो, यानी x के मान छः, तो x के मान छः यहाँ है और y के मान जीरो, तो यहीं आएगा छः जीरो, ठीक है। अब दूसरा है x के मान एक और y के मान दो, x के मान एक और y के मान दो, देख लीजिए x के मान एक और y के मान दो, तो यहाँ देखिए दोनों क्या है, एक्स के मान आपको दिखाई दिया है एक और वाई के मान दो, तो यहाँ तो पहले से ही है तो इसको छोड़ देंगे, ठीक है, जो पहले से रहेगा वहाँ छोड़ देंगे। अब x के मान माइनस चार, वाई वाई के मान चार, x के मान माइनस चार, एक्स के यहाँ है, यहाँ है ना, तो x के मान माइनस चार यहाँ होगा और प्लस चार कहाँ होगा, ये दोनों आपस में कहाँ मिलेगा, यहाँ। तो ये हो गया x के मान यानी माइनस चार और चार, ठीक है, इस तरह से आप लिख सकते हैं। अब इस बिंदु को भी मिला दीजिए। अब इस बिंदु को कहाँ से मिलाना है, ये दोनों बिंदु को, तीन बिंदु के, समझ गए ना, ये तीन बिंदु को मिलाना है। एक ये था, एक दो वाला को, इसको सीधे बिल्कुल मिला दीजिए, मिला दिए। और जो समीकरण था इसका लिख लीजिए, इसका समीकरण था two x plus five y बराबर बारह, two x plus five y बराबर बारह। इतना तो हुआ graph खींचे। अगर आपसे सवाल में पूछे कि डायरेक्ट graph खींचे तो आप इतना खींच के छोड़ दीजिए, लेकिन आपको अगर कह रहा है कि ग्राफीय विधि से हल करना तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये दोनों रेखाएं जहाँ प्रतिच्छेद करती है ना, वही इसका आंसर हो जाता है। तो देखिए ये दोनों रेखाएं आपस में कहाँ मिली है, यहाँ एक और दो पर, एक दो पर मिली है ना, तो एक दो पर मिली है, तो एक पता है ना, एक ये एक्स है और ये दो वाई है, यानी एक्स वाला को भुज वाला, भुज है जो एक्स है, पहले को भुज बोलते हैं दूसरे को कोटि बोलते हैं, तो भुज एक्स होता है और कोटि वाई होता है, ठीक है ना। तो यहाँ आपको लिख देना है अतः एक्स बराबर एक और वाई बराबर दो है, समझ गए। इसी तरह से आपको लिख देना है कि जहाँ भी मिले वही इसका आंसर हो जाएगा। अगर मान लीजिए, हाँ अब ये नहीं कि सर यहाँ बिंदु था, अगर नहीं रहता तो, तो कोई दिक्कत, अगर मान लीजिए यहाँ कोई रेखाएं मिलती है तो यहाँ तो देख लेते, इधर से ये छः है और इधर से तीन है, यानी छः तीन, यानी एक्स के मान छः वाई के मान तीन। तो इसी तरह से आप आसानी से graph खींच सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको जरूर समझ में आया होगा। समझ में आया तो वीडियो के लाइक और नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।